अरे राहुल यार, ये तुम कहाँ लेटे हुए हो? अरे भैया यहाँ बड़ी गर्मी लग रही है, ये पंखा संखा चलवाओ, पता नहीं कैसे हालात हो रखे हैं तुम्हारे। बताओ कैसी तो खाट मिली है भाई तुमको लेटने के लिए। अरे भैया हमारे लिए भी ऐसी ही खाट पटक दी तुमने। अरे कोई ढंग का सा बेड वेड लगाओ यार हमारे लिए, क्या हालत बना रखी है।
अरे देखिए भैया, अरे मोदी चाचा हमारे पास कोई बेड वेड नहीं है, हमारे पास खुद के लिए बेड नहीं है, तुम्हारे लिए कहाँ से लाएं। हमारी जो भी हालात हो रहे हैं मोदी जी वो सब तुम्हारी वजह से हो रहे हैं। अरे भैया इसी खाट पे लेट जाओ, बड़ा मज़ा आ रहा है इस पे लेटने में। आय हाय हाय हाय, पंखा वंखा चलता नहीं है, ये तो बस दिखाने के लिए भैया रखा हुआ है। बिजली इतनी महंगी हो गई है मोदी जी तुम्हारी सरकार में कि भैया बिल नहीं भरा जा रहा, हमारा कनेक्शन कट चुका है बिजली का। तो भैया अब ऐसे हालात हो रखे हैं, अब ये मकान भी बिकने वाला है। मोदी जी ये तुमने बहुत ही बेकार हालात कर दिए हैं देश के भी, और मेरे तो खैर हो ही गए हैं, अब हम इसमें कुछ नहीं कर सकते।
अरे राहुल तुम कैसी बातें कर रहे हो? अरे तुम्हारी तो सारा देश जानता भैया, तुम तो अपने लिए अमेरिका से भी बेड मंगवा लोगे तब भी तुम्हारे खजाने में दो इंच का भी फर्क नहीं पड़ेगा, समझे बात को भैया? यहाँ पागल बनाना बंद करी जनता को। अरे राहुल बाबा ये cycle लेकर के भैया झोला वोला उठा करके कहाँ चल दिए? अरे हमने सुना है आजकल भैया ईडी वीडी के दफ्तर बहुत चक्कर लग रहे हैं तुम्हारे। अरे ऐसा क्या घपला कर दिया जो ईडी को बुलाना पड़ रहा है तुम्हें? और ये पूरी पार्टी ने क्यों हुड़दंग मचा रखा है दिल्ली में? अरे देखिए मोदी चाचा, अरे ये सब मैं ईडी वीडी से नहीं डरता, ये जो कुछ हो रहा है तुम्हारी वजह से हो रहा है। अरे तुम्हारे जो भी तुम्हारी बातें हरकतें होती हैं भैया, पूरे देश की बदनामी हो रही है उससे, और इसके खिलाफ कोई नहीं बोलता, ना तुम्हारी पार्टी से ना हमारी पार्टी से, इसलिए मैं ही बोलता हूँ। तो तुमने सोचा अकेला राहुल बोलता है, इसको ईडी से ही परेशान करवाते हैं, तो भैया मैं डरने वाला नहीं हूँ, समझे?
अरे राहुल जी ऐसी बात नहीं है, मैं भी बहुत बातें करता हूँ इनके खिलाफ, मैं बस ट्विटर पे करता हूँ, वैसे ज़मीन पे तो मेरा बस का भी नहीं है इनसे बातें करना, वरना तो ईडी वीडी के चक्कर मुझे भी काटने पड़ जाएंगे अगर मैंने ज़मीन पे कुछ कर दिया तो। मैं तो बस ट्विटर पे लिख देता हूँ और बस काम हो जाता है।
अरे अखिलेश तुमसे कुछ होना जाना नहीं है भैया, तुम लिखो मत लिखो कुछ भी करो। अरे अब वो जमाना चला गया जो जनता तुम्हारी बातें मान लेती थी, अब ये योगी का जमाना है।
अरे ओ मोदी चाचा ये क्या बवाल मचा दिए हो देश में। अरे ये क्या स्कीम लेकर आ गए अग्निपथ अग्निपथ, अरे पूरे देश में आग लगा दी। अरे मोदी जी कभी तो सही काम कर लिया करो, जब भी कुछ करते हो कबाड़ा ही करते हो देश का। अरे अखिलेश तुमको नहीं पता इस स्कीम के बहुत बहुत फायदे हैं। अरे हम इक्कीस साल की उम्र में लड़कों की भर्ती करेंगे फौज में और चौबीस साल की उम्र में उनको रिटायरमेंट कर देंगे। अरे इनसे दो दो फायदे, एक तो सरकारी नौकरी लग गई और दूसरा लड़का का रिश्ता बहुत आसानी से होगा। जब लड़की वाले बूझेंगे क्या करता है लड़का, तो उनसे कहेंगे फौज में है और चौबीस साल की उम्र में रिटायरमेंट हो जाएगा। जवानी में ही नौकरी भी हो गई और रिटायरमेंट भी हो गया। ये देखा, ये मोदी की स्कीम है, समझे अखिलेश बाबू।
अरे मोदी जी अखिलेश का ये तो मेरे भी समझ में नहीं आ रहा। अरे कौन देता है तुमको ऐसी सलाह? अरे भैया जब भर्ती करना है तो सही ढंग से करो, ये क्या है फौज के नाम पर भैया तुम बेइज्जती करवा रहे हो लोगों की। अरे यार तुम पता नहीं कैसी कैसी स्कीम लाते हो। किसानों का बिल लाया तो किसानों के समझ में नहीं आया, जी एस टी लाया तो व्यापारियों को समझ में नहीं आया, नोटबंदी करी तो वो किसी के समझ में ना आई, अब ये ले आए अग्निपथ। अब बताओ जिनके लिए ले आए उनको ही समझ में नहीं आ रहा है क्या है ये।
अरे राहुल, हमने सुना है कि तुमको ई डी ने अपने दफ्तर बुलाया है। अरे भैया क्या घोटाला कर दिया ऐसा जो ई डी को बुलाना पड़ रहा है। मुझे लगता है तुमने बहुत ज़्यादा माल भैया अपने कब्जे में कर रखा है। ई डी वीडी को सब कुछ अपना सच बता देना, वरना तो ये लोग कहीं का नहीं छोड़ेंगे।
अरे देखिए मोदी जी, ई डी वीडी कुछ नहीं है, ये सब तुम्हारा क्या धरा है। अरे सब तुम्हारे अंडर में ही तो काम कर रहे हैं मोदी जी, तुमको कोई काम धंधा तो है नहीं देश में, बस इसी में लगा रखा है देश को और देश की जनता को। कभी कुछ करवा दिया, कभी कुछ करवा दिया, कभी कोई घोटाला कर दिया। उन सब चीज़ों को दबाने के लिए आप ऐसे प्रोपेगेंडा फैलाते रहते हो, सब जनता जानती है मोदी जी।
अरे भैया राहुल, अरे हर चीज़ को मोदी को ब्लेम क्यों करते हो? अरे कांड करो तुम और भैया जवाब मांगते हो मोदी से। अरे मोदी के कुछ नहीं जवाब मत मांगो, अपना जवाब खुद दो ई डी के सामने। और भैया ये तुम्हारे बाकी नेता क्यों जा रहे हैं वहाँ? ई डी ने तुमको बुलाया है, बाकी कांग्रेस वालों को नहीं बुलाया। अरे देखिए मोदी जी, हमको मत सिखाइए, हमको सब पता है ई डी से क्या बात करनी है क्या नहीं। अरे हम सच्चे आदमी हैं, हम सच बताएंगे, तुम्हारी तरह झूठ नहीं बोलते हम मोदी जी जैसे तुम बोलते हो। पता नहीं क्या क्या फेंकू नाम तो तुम्हारा वैसे ही पड़ गया। ये सब बातें छोड़ो मोदी जी, कोई काम धाम भी कर लिया करो देश के बारे में।
अरे अखिलेश इधर आइए, हमारी कुछ मदद करिए। अरे ये ईंटें नहीं उठ रही है मुझसे और योगी जी से, जल्दी आइए और मदद करिए। अरे तुम वैसे भी भैया खाली घूम रहे हो, तुम्हारे पास कोई काम धाम भी नहीं है, जल्दी आओ।
अरे मोदी चचा ये कैसी बातें कर रहे हो? अरे मुझसे नहीं होती ऐसी majdoori सजदूरी। अरे मैं तो बड़े बड़े काम करता हूँ, ऐसे छोटे मोटे काम तो मैं मजदूरों से करवा लेता हूँ। अरे तुम्हारे पास तो इतनी धन दौलत है मोदी योगी जी, तुमने पूरे देश को लूट लिया, अरे फिर भी खुद काम कर रहे हो, ये बात कुछ समझ में नहीं आई मेरे।
अरे देखो भाई और बहनों, कैसी बेकार की बातें कर रहे हैं ये अखिलेश बाबू। अरे इनको क्या पता मोदी जी के नेतृत्व में ये देश कितना आगे निकल चुका है। अरे अभी हम लाल आंखें दिखाते हैं तो चीन मुंह फेर लेता है, हम पाकिस्तान को आंखों से ही डरा देते हैं। अरे इनको पता नहीं है हमारे कैसी कैसी सिफत मौजूद है हमारे अंदर।
अरे मोदी जी सबसे पहले तो ये फेंकना छोड़ दीजिए भैया, जो तुम फेंकते हो ना इसी के चक्कर में बेड़ा गर्क कर दिया तुमने। पता नहीं नई नई स्कीम ले आते हो जिनसे देश का कोई फायदा नहीं होने वाला।
अरे अखिलेश ज़्यादा बकबक ना करो। अरे मोदी जी से हो गई है दो चार गलती, दो चार गलती वैसे बहुत होती हैं। अगली बार हम बनेंगे देश के प्रधानमंत्री, फिर देखते हैं कौन ज़्यादा फालतू बात करता है।